कि देश के लिए कुर्बान ये जवानी लिख दूँगा मैं लहू से अपनी कहानी लिख दूँगा कोई पूचे मुझसे मेरी जाती मेरा धर्म मैं बहाँ पर इंदानियत और हिंदुस्तानी लिख दूँगा देश के लिए कुर्बान ये जवानी लिख दूँगा मैं लहू से अपनी कहानी लिख दूँगा कोई पूचे मुझसे मेरी जाती मेरा धर्म मैं बहाँ पर इंसानियत और हिंदुस्तानी लिख दूँगा बहु सुपी एक ऐसे मैं कहा है ना अकसर ऐसे लोगों के लिए ज़्यादा लिखता हूँ जिसके लिए किसी ने ना लिखा हो पिछली बार मैंने चाचा के लिए लिखाता सब बाहिर के यहां पढ़ाता महाँ पर तो अमने ऐसे लोग के लिए लिखने जा रहा हूं जो सुनिया कि हिजडा चक्का क्या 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 कहते पर इजड इनको कोई न देता ना मिले कोई हिस्सा ना कोई सम्मान मिले जिस घर में पैदा हो जाएं फिर जीने की महलत कोई न देता और देखिया कि मैंने हर इमानदार को नोटों पर जाते देखा है मैंने हर इमानदार को नोटों पर जाते देखा है जो बताते हैं खुद को समाच से भी दुनिया का अक्सर मैंने उन लोगों को कोटों पर जाते देखा मैंने हर इमानदार को नोटों पर जाते देखा है दारू और धनकी खातिर बोटों पर जाते देखा है जो कहते हैं जो बताते हैं समाच से भी इस दुनिया का मैंने एक्सर उन लोगों को कोटों पर जाते देखा है देखे सुने के बहुत शुक्रिया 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 ब इज्जत कमाना मियां सब की बात नहीं बहुत सुपीआ ये का दो श्याद दो शेर और उसके बाद एक बस जगा लूँगा अपनी के छोटी सी उम्र में महबद नादानी कर रहे हो अपने लिए खड़ी तुम एक परेसाणी कर रहे हो चोटी सी उम्र में महबबत नादा नहीं कर रहे हो अपने लिए तुम खड़ी एक परेशा नहीं कर रहे हो बूडों बडों के सामने खुलों में देते हो बोसा बूडे बडों के सामने खुलों में देते हो बोसा बेटे ये हरकते तुम सेता नहीं कर रहे हो